अगर आप बिना ही कुछ किए हुए गरीब पैदा हुए ठीक है, मगर आप गरीबी मर गए तो फ़र्क पड़ता है। अगर आपके पास किसी तरह का ज्ञान, किसी तरह की स्किल और आपके दिमाग में बहुत सारा नॉलेज भरा हुआ है, मगर आपने उसको यूज़ ही नहीं किया तो फ़र्क पड़ता है। अगर आपका बिजनेस, आपने जो अपने बिजनेस में इन्वेस्टमेंट किया था, आप बुरी तरह से फेल हो गए, आपके पास उसे चलाने के लिए एक रुपये भी नहीं है, मगर अगर आपने उस लॉस में अपने आप से हार नहीं माना और उनको प्रूफ करके नहीं दिखाया, उसको करोड़ों के बिजनेस में प्रॉफिट करके नहीं दिखाया, तो फ़र्क पड़ता है। अगर आप एक कॉलेज ड्रॉप आउट हो और अपने आगे की पढ़ाई कंप्लीट ही नहीं की है और सिर्फ घर पे निठल्लों की तरह बैठे हुए हो तो इस बात से फ़र्क पड़ता है। माना कि आपकी स्किन टोन डार्क है, आप छोटे हैं, आप बड़े हैं, आप मोटे हैं, आप पतले हैं, मगर इस बात से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपके कर्म अच्छे नहीं है ना तो इस बात से बहुत फ़र्क पड़ता है। अगर आपको कोई कहे तो आपकी हाथ की लकीरों में ही कमी है, मगर फिर भी आप अपने हाथ की लकीरों को बैठ के कोसते रहे तो इस बात से फ़र्क पड़ता है। हाँ, मौसम ख़राब है, नेचर आपका टेस्ट ले रहा है, मगर आप बार बार इन्हीं सब बहानों से आप अपना काम टाल दे रहे हैं तो इस बात से फ़र्क पड़ता है। अगर आपके बैंक में जीरो बैलेंस है और आपकी जेब में एक फूटी कौड़ी नहीं है, मगर आपने इस अपने बैंक के बैलेंस को बढ़ाने के लिए, अपनी जेब को भरने के लिए एक मेहनत और एक काम नहीं किया तो इस बात से फ़र्क पड़ता है। अगर आपको नौकरी से निकाल दिया जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मगर आप में एक सेल्फ डिपेंडेंट होने की कोई सोच नहीं है, कोई शक्ति नहीं है, तो इस बात से फ़र्क पड़ता है। अगर आज आप कर्ज में डूबे हुए हो और उस कर्ज को चुकाने के लिए अगर आप मेहनत कर नहीं रहे हो तो फ़र्क पड़ेगा। अगर आज के डेट में अगर आपके पास कोई स्किल नहीं है, कोई नॉलेज नहीं है और आप इसी को बहाना बनाकर चुपचाप बैठे हुए हो और बोल रहे हो मुझे कुछ नहीं आता, अगर आप कुछ सीख नहीं रहे हो कि जानने की कोशिश नहीं कर रहे हो तो इस बात से फ़र्क पड़ता है। अगर आप एग्ज़ाम में फेल हो गए हो तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, मगर किसी भी फील्ड की किसी भी तरह की नॉलेज नहीं है, आप बिल्कुल डम हो तो इस बात से फ़र्क पड़ता है। अगर आप भीड़ का हिस्सा हो तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, मगर इस भीड़ से हट के कुछ काम नहीं कर रहे हो तो इस बात से फ़र्क पड़ता है। मगर आपके बुरे वक्त पे आपका कोई साथ नहीं दे रहा है, चाहे वो आपके माँ बाप हो, चाहे वो आपके भाई बहन, चाहे आपके फ्रेंड्स या आपके रिलेटिव हो, तो इस बात से बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता। मगर आपके बुरे वक्त पे आप ही अपना साथ ना दो, इस बात से बिल्कुल फ़र्क पड़ता है। अगर आपके सपनों पर कोई यकीन नहीं करता है मगर इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, मगर आप अपने सपनों पर खुद ही यकीन नहीं करते हो तो इस पे बड़ा फ़र्क पड़ता है।
मगर लोग कहते हैं आपका आइडिया एकदम बिल्कुल बकवास है, कोई आपके आइडिया पर विश्वास ही ना करे, बिलीव ही ना करे, तो आपने अपने आइडिया पर इम्प्लीमेंट नहीं किया और उनका मुंह बंद नहीं किया तो इस बात से बिल्कुल फ़र्क पड़ता है। मगर आपके दोस्त, आपके रिलेटिव, आपके फ्रेंड आपके पैशन का मजाक उड़ा रहे हैं, उन्होंने मजाक बना के रख दिया है, तो इस बात से बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता। मगर आपने फ्यूचर में उनके मजाक का आपने मुंह बंद नहीं किया तो इस बात से फ़र्क पड़ता है। उन्हें कुछ करके नहीं दिखाया, इस बात से फ़र्क पड़ता है। मगर आज आपकी गर्लफ्रेंड आपको चीट कर दे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मगर आपकी गर्लफ्रेंड आज आपको कहे you are loser तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मगर आप इस बात पर हमेशा बैठकर रोते रहो तो इस बात से बिल्कुल फ़र्क पड़ता है। मगर आज आपकी मंजिल का रास्ता धुंधला है, आपको कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मगर आपने उस धुंधले रास्ते में आपने चलना ही छोड़ दिया तो इस बात से फ़र्क पड़ता है। मगर आपने अपनी पूरी ज़िंदगी में नाकामियाँ ही देखी हैं, मुसीबतें ही देखी हैं, तो इस बात से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, मगर आप अपनी ज़िंदगी में हार मान गए तो इस बात से फ़र्क पड़ता है। अगर आपके हज़ारों दुश्मन हैं, आपको नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं तो इस बात से बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता, मगर आपने पूरी फोर्स से, पूरी ताकत के साथ में अपने काम को करने की कोशिश नहीं की तो इस बात से फ़र्क पड़ता है। अगर मैं वीक में motivational वीडियो बनाना भूल गया या किसी चीज़ में उलझ गया तो इस बात से बिल्कुल नहीं फ़र्क पड़ता, मगर मैं हर बार यही बहाना लेके बैठ गया या भूल गया तो इस बात से बहुत फ़र्क पड़ता है। अगर आज आप टाइम पास कर रहे हो और यहाँ वहाँ की चीज़ों में लगे हुए हो तो इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मगर अपने आप ने टाइम पास करके और कुछ काम में अपने पैशन को, अपने dream को, अपने dream के sapne को पूरा करने में इम्प्लीमेंट किया तो इस बात से फ़र्क पड़ता है, लोगों का मुंह बंद हो जाता है। अगर आपने कहीं से motivation ले लिया या किसी चीज़ से inspired हो गए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, मगर आपने अपने आप को उस motivation से अपने आप को चेंज नहीं किया, अपने आप की अपनी हैबिट को बदला नहीं, तो इस बात से बहुत फ़र्क पड़ता है। माना कि आप एक यूट्यूबर हो, माना कि आपका एक छोटा सा बिजनेस स्टार्टअप है, आपने उस पर काम नहीं किया और इम्प्लीमेंट नहीं किया तो इस बात से फ़र्क पड़ता है। चाहे अभी देखे या लोग देखे या ना देखे, इस बात से कुछ नहीं फ़र्क पड़ता है, मगर आपने उस पर वीडियोस डालना, अपने चैनल को ग्रो करना, उसके ऊपर कुछ काम नहीं किया, इस बात से बहुत फ़र्क पड़ता है मेरे भाई। आज मेरे YouTube channel पे सिर्फ 130 लोग हैं, बट आने वाले दिनों में पूरा जमाना है। सो गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, लाइक कर देना और शेयर कर देना। प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। आप ही लोगों की वजह से मुझे थोड़ी motivation मिलती है और मैं inspired रहता हूँ। Thank you so much.